लास्ट ईयर लगभग जुलाई के आसपास मैंने यह अंदाज़ा लगाया था कि हमें नेक्स्ट ईयर जुलाई तक 5G phones under ten thousand मिल जाएंगे, मगर ये जुलाई तक तो कंप्लीट नहीं हो पाया, बट अगस्त के फर्स्ट वीक में ही हमें यहाँ पर अच्छे अच्छे स्मार्टफोन्स देखने के लिए मिल रहे हैं और one of them is under ten thousand. जी हाँ, मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पर Poco M6 Pro की, जो अब तक का मार्केट का Cheapest 5G phone है। और Cheapest के नाम पे ये नहीं कि आपको बेकार कंटेंट दिया गया हो या बेकार हार्डवेयर दिया गया हो, कोई कंप्रोमाइज़ किया गया हो, कुछ नहीं किया गया है। और यहाँ पर परफॉर्मेंस, कैमरा आपको सेगमेंट बेस्ट मिलता है। जी हाँ, अंडर टेन थाउजेंड इससे बेस्ट कैमरा, इससे बेस्ट परफॉर्मेंस आपको किसी भी कंपनी के, किसी भी ब्रांड के फ़ोन्स में अवेलेबल नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम Poco M6 Pro के बारे में ही बात करने वाले हैं और मैं आपको बताने वाला हूं कि इसके अंदर क्या-क्या specifications हैं, इसकी सेल कब से शुरू होगी और क्या इसकी प्राइस होने वाली है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है MKSingh, आप देख रहे हैं technical MKSingh YouTube channel. अगर आपको टेक वीडियोज में इंटरेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको डेली टेक वीडियो देखने के लिए मिलती रहें। अभी हमने एक फ़ोन की अनबॉक्सिंग की थी जिसका नाम था इन्फिनिक्स हॉट थर्टी फाइव जी। वो ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास हमें Cheapest 5G phone मिला था विदाउट एनी ऑफर। उसके बाद एक अगस्त को लॉन्च करा जाता है रेडमी की तरफ से रेडमी ट्वेल्व फाइव जी। भाई रेडमी ट्वेल्व फाइव जी जो है वो और भी किलर फ़ोन था, उसके अंदर स्नैपड्रैगन फोर जेन टू की परफॉर्मेंस थी और उसकी प्राइस रहती है लगभग ट्वेल्व थाउजेंड बेस वेरिएंट की फाइव जी फ़ोन्स की। यानी कि दो Cheapest फ़ोन जो हमें ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास मिल रहे थे और अभी इन्हें की सेल को अभी ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है कि पोको ने एक नया और फ़ोन लॉन्च कर दिया है, Poco M6 Pro। पहले मैं इसके आपको प्राइस ही बता देता हूँ। इसकी प्राइस नॉर्मल जो है वो टेन ट्रिपल नाइन है, four G B sixty four G B variant की, यानी कि सबसे सस्ता फाइव जी आपको मिलेगा इसके अंदर। ये क्लियर हो चुका है, इससे सस्ता फाइव जी अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है कोई भी फ़ोन। एंड्रॉयड थर्टीन पर आएगा और इसके अंदर मी you आई फोर्टीन होगी लेटेस्ट, तो सबको लेटेस्ट मिलने वाला है। इन्होंने पहले ही कह दिया है कि हमारे जो अपडेट्स हैं, मेजर अपडेट्स वगैरह, वो टू इयर्स की मिलेंगी और थ्री इयर्स की हमें सॉफ्टवेयर अपडेट्स अवेलेबल होंगी पोको की तरफ से। यानी कि आपको ये एंड्रॉयड थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन तक पहुंचता हुआ दिखेगा और थ्री इयर्स की आपको सिक्योरिटी पैचेस मिलने वाले हैं। फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी का बेस वेरिएंट है जिसकी प्राइस है टेन ट्रिपल नाइन और अगर आप इसमें आई सी आई कार्ड के ऑफर लगाते हैं तो वन थाउजेंड ऑफ मिलेगा आपको और ये आपको पड़ने वाला है फिर नाइन ट्रिपल नाइन का। यानी कि आई सी आई सी बैंक के ऑफर के साथ में ये four G B sixty four G B का जो वेरिएंट है वो आपको दस हज़ार रुपये से एक रुपया कम मिलने वाला है, बेसिकली अंडर टेन थाउजेंड मिलने वाला है। और इसके अंदर एक वेरिएंट और आता है six plus one twenty eight G B, उसको भी चाहें तो आप उसको भी ले सकते हैं, मगर Cheapest में आपको four G B sixty four G B variant ही फाइव जी के टर्म में मिलने वाला है। इसके अंदर हमें सिक्स पॉइंट सेवन नाइन इंच की Full H D plus display मिलती है, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच यहाँ पर नहीं दी गई है, आपको पंच होल दी गई है। जी हाँ, यहाँ पर आपको under ten thousand full H D plus punch hole display available है, जिसके अंदर एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। अगर हम रियर कैमरा की बात करते हैं तो पोको वाला बिल्कुल स्पेसिफिक डिज़ाइन है, जैसा आपको देखने के लिए मिलता है ट्रेडिशनल पोको का डिज़ाइन। वहाँ पर डुअल कैमरे का सेटअप है, जहाँ 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर है। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर अवेलेबल है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और साथ में आपको मिलता है देखने के लिए यहाँ पर 18 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। इसके अलावा फ़ोन के अंदर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने के लिए मिलता है, जहां पर आपको या तो आप दो सिम कार्ड यूज़ कर सकते हैं या एक memory card plus one SIM card को आप यूज़ कर सकते हैं। सेवन फाइव जी बैंड का सपोर्ट मिलता है और परफॉर्मेंस के मामले में आप एकदम अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। यहाँ पर हाई सेटिंग्स पर, हाई एंड एच डी सेटिंग्स पर आप इसके अंदर गेमिंग कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलता है स्नैपड्रैगन का फोर जेन टू प्रोसेसर, जो अब तक फिफ्टीन थाउजेंड में से नीचे एम आई ने, रेडमी ने दिया था अपने रेडमी ट्वेल्व फाइव जी के अंदर, और अब ये अंडर टेन थाउजेंड दे दिया है हमें पोको ने Poco M6 Pro के अंदर। और लगभग इसका रीब्रांड ही मान सकते हैं आप स्पेसिफिकेशन वाइज, क्योंकि लगभग सब कुछ इसके अंदर हमें सेम देखने के लिए मिलता है। स्नैपड्रैगन फोर जेन टू एक फोर नैनोमीटर का प्रोसेसर है। इसके अंदर कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट की दो कोर्स है जो टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक हो सकती हैं। तो परफॉर्मेंस के मामले में ये इस प्राइस रेंज में क्या मैं अंडर फिफ्टीन थाउजेंड बोलूँगा, ये सारे फ़ोन्स को किल करता है और गेमिंग एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर स्मूथ और मक्खन जैसा मिलने वाला है। ऊपर से वीडियो एडिटिंग वगैरह में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और कैमरा आपको पता ही है कि फिफ्टी मेगापिक्सल और फ्रंट में एट मेगापिक्सल अवेलेबल है, जो इस प्राइस में, यानी कि इस प्राइस में जो प्राइस रेंज है वहाँ पर तो ये बेस्ट ही परफॉर्म करता है। तो एक ऑलराउंडर फ़ोन अंडर टेन थाउजेंड काफ़ी दिनों के बाद हमें देखने के लिए मिला है। नाइन्थ अगस्त से इसकी सेल स्टार्ट है फ्लिपकार्ट पर, आप वहां जाकर के इसको ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी मैं अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूँ तो मुझे फ़ोन पर्सनली काफ़ी पसंद आया है। ये एक ऐसा फ़ोन है जिसे आप फर्स्ट डे में बाय करना चाहेंगे और मुझे लगता है कि अगर एम आई ऐसे ही काम करता रहा, पोको भी ऐसे ही काम करता रहा, तो वो दिन दूर नहीं है जब रेडमी और ये एम आई की जो ब्रांडिंग है ये इंडिया में दोबारा से नंबर वन हो जाएगी, क्योंकि ये दो स्मार्टफोन्स इन्होंने बहुत ही किलर स्मार्टफोन्स फिलहाल मार्केट को अवेलेबल कराए हैं। आई होप कि ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा। बाकी आपके क्या है ओपिनियन इस फ़ोन के बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करिएगा। बाकी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।